जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में केंद्रीय बजट 2024-25 से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ करेंगे। और दोस्तों ये जो वीडियो है, आप चाहे स्टेट लेवल एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या फिर सेंट्रल लेवल, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो देखिएगा, पहला क्वेश्चन है कि संसद में पूर्ण बजट 2024 किसके द्वारा पेश किया गया? तो इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा option number A, Nirmala Sitharaman. ठीक है, इनके द्वारा संसद में पूर्ण बजट 2024-25 पेश किया गया है। इसके अलावा नरेंद्र मोदी जी, सबको पता होगा, देश के प्रधानमंत्री हैं, ठीक है, अमित शाह जी देश के गृह मंत्री हैं और, और द्रौपदी मुर्मू जी भारत की राष्ट्रपति हैं। अगला सवाल देखेंगे दोस्तों। दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्या होता है बजट शब्द का मतलब दिया हुआ है, ठीक है। तो देखिए बजट शब्द, बजट जो शब्द होता है वो फ्रेंच भाषा के बगेट से लिया गया है और इसका अर्थ होता है चमड़े का थैला। क्या अर्थ होता है इसका? तो चमड़े का थैला। आपसे क्वेश्चन में यह भी पूछ सकता है कि बजट शब्द का अर्थ क्या होता है, तो इसका जो अर्थ होता है वो होता है चमड़े का थैला, ठीक है। संविधान के अनुच्छेद 12 के अनुसार आम बजट एक वित्त वर्ष में सरकार की आय व्यय का लेखा जोखा होता है। स्वतंत्र भारत का पहला बजट कब पेश किया गया था? तो उन्नीस सौ सैंतालीस में। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने आज यानी कि 23 जुलाई 2024 को सरकार का अंतरिम बजट 2024 पेश किया है। अगला देखेंगे, अगला पॉइंट है हमारा, इसके बाद है दोस्तों कि पूर्ण बजट आखिर होता क्या है, ठीक है। इसको पूर्ण बजट क्यों कहा गया? तो देखिए जुलाई में क्यों पेश हो रहा है बजट, तो वित्त मंत्री आमतौर पर सालाना केंद्रीय बजट पेश करती हैं। लोकसभा चुनाव के कारण इस बार दो बार बजट पेश हो रहा है। 1 फरवरी 2024 को एक अंतरिम बजट पेश किया गया था, लेकिन अब जब सरकार का गठन हो गया है तब पूर्ण केंद्रीय बजट पेश किया जाएगा, पेश किया गया है, ठीक है। देश में लंबे समय से आम चुनाव के दौरान ऐसा देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, बजट 2024 में कृषि और उससे संबंधित क्षेत्र के लिए कितने लाख करोड़ आवंटित किए गए हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा 1.52 लाख करोड़ रुपए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बजट 2024 में शिक्षा, रोजगार और कौशल के लिए कितने लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा 1.48 लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है दोस्तों, शिक्षा हो गया, रोजगार और कौशल विकास के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजट 2024 के अनुसार भारत की मुद्रास्फीति कितने प्रतिशत लक्ष्य की ओर बढ़ रही है? तो राइट आंसर हो जाएगा 4%, ठीक है। बजट 2024-25 के अनुसार भारत की जो मुद्रास्फीति है ये 4% लक्ष्य की ओर बढ़ रही है। अगला देखेंगे, पहली नौकरी के करने वालों के लिए कितने हजार रुपए की मदद की जाएगी? तो देखिए पहली नौकरी करने वालों को 15,000 रुपए की मदद की जाएगी, ठीक है। कौन-कौन से जो होंगे इसके लिए पात्र होंगे?
अगला क्वेश्चन है, बजट 2024 में शिक्षा, रोजगार और कौशल विकास के लिए कितने लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा 1.48 लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है शिक्षा, रोजगार और कौशल के लिए। अगला देखेंगे, बजट 2024 के अनुसार भारत की मुद्रा स्फीति कितने प्रतिशत लक्ष्य की ओर बढ़ रही है? तो राइट आंसर हो जाएगा चार प्रतिशत, ठीक है। भारत की जो मुद्रा स्फीति है वो चार प्रतिशत लक्ष्य की ओर अग्रसर हो रही है। अगला देखेंगे, पहली नौकरी करने वालों के लिए कितने हजार रुपए की मदद की जाएगी? तो राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह हजार रुपए, ठीक है। देखिए एक लाख से कम सैलरी होने पर, एक लाख से एक लाख से कम सैलरी होने पर पंद्रह हजार तक की मदद की जाएगी, ठीक है। किसके तहत? तो E P F O, E P F O के तहत इसमें रजिस्टर्ड करवाना होगा। अगला देखेंगे, बजट 2024 के अनुसार देश भर में कितने नई इंडस्ट्रियल पार्क बनाए जाएंगे? तो राइट आंसर हो जाएगा बारह। बजट 2024 के अनुसार पूरे देश भर में, ठीक है, बारह नए इंडस्ट्रियल पार्क बनाए जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, कौशल विकास के लिए अगले पाँच साल में कितने लाख युवाओं को कुशल बनाने का लक्ष्य रखा गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा बीस लाख युवाओं को कौशल विकास के तहत, ठीक है, अगले पाँच सालों में कुशल बनाने का लक्ष्य रखा गया है। पूर्वोत्तर राज्यों में इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक से कितनी शाखाएं स्थापित की जाएगी? तो राइट आंसर हो जाएगा सौ से अधिक शाखाएं स्थापित किया जाएगा पूर्वोत्तर राज्यों में, ठीक है, India post bank payment bank. अगला देखेंगे, बजट 2024 में महिलाओं और लड़कियों को लाभ पहुंचाने वाली योजनाओं के लिए कितने लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों तीन लाख करोड़ का प्रावधान किया गया है महिलाओं और लड़कियों को लाभ पहुंचाने के लिए। अगला है, पीएम आवास योजना के तहत कितने करोड़ अतिरिक्त घर बनाए जाएंगे? तो राइट आंसर हो जाएगा तीन करोड़ अतिरिक्त घर बनाए जाएंगे पीएम आवास योजना के तहत। इंटर्नशिप प्रोग्राम के तहत एक करोड़ युवाओं को कितने हजार रुपए प्रति माह भत्ता दिया जाएगा? तो राइट आंसर हो जाएगा पाँच हजार रुपये प्रति माह भत्ता दिया जाएगा, ठीक है। कितने कितने युवाओं को? तो एक करोड़ युवाओं को। अगला देखेंगे, बजट 2024 में कितने राज्यों में नए किसान क्रेडिट कार्ड जारी किए जाएंगे? तो राइट आंसर हो जाएगा पांच राज्यों में नए किसान क्रेडिट कार्ड जारी किए जाएंगे, ठीक है। अगला सवाल है, बजट 2024 में बिहार राज्य को कितने हजार करोड़ रुपए की मदद दी जाएगी? तो राइट आंसर हो जाएगा अंठावन हजार नौ सौ करोड़ रुपए की मदद बिहार राज्य को दिया जाएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं कि बिहार में छब्बीस हजार करोड़ों करोड़ रुपए का क्या किया जाएगा? सड़कों का जाल बिछाया जाएगा। कितने करोड़ का? तो छब्बीस हजार करोड़ का, ठीक है। निर्मला सीतारमण ने बताया कि पटना पूर्णिया एक्सप्रेसवे की भी मंजूरी दे दी गई है। इसके साथ ही बिहार की पीर पैंती में चौबीस सौ मेगावाट का पावर प्रोजेक्ट भी स्थापित किया जाएगा। इसी के साथ केंद्र सरकार गंगा पर दो नए ब्रिज भी बनाएगी, ठीक है। बाढ़ से निपटने और राहत के लिए ग्यारह हजार पाँच सौ करोड़ रुपए दिया जाएगा बिहार राज्य को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुद्रा लोन की रकम 10 लाख रुपए से बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? देखिए मुद्रा लोन जो 10 लाख रुपए दिया जाता था इसे बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो 20 लाख रुपए कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के तहत कितने करोड़ घरों को हर महीने 300 यूनिट बिजली फ्री में दिया जाएगा? तो राइट आंसर हो जाएगा एक करोड़ घरों को, ठीक है। पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के तहत 300 यूनिट बिजली फ्री में दिया जाएगा एक करोड़ परिवारों को। अगला देखेंगे, सोना और चांदी के गहनों पर कस्टम ड्यूटी कितनी काम कितनी कम कर दी गई है? तो राइट आंसर हो जाएगा छह प्रतिशत। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं कुछ। देखिए दोस्तों बजट में, ठीक है, मोबाइल फ़ोन हो गया और इसके जो पार्ट्स हो गए और चार्जर, ये सभी क्या कर दिया गया है, सस्ता कर दिया गया है। सोना चांदी प्लेटिनम ये सब भी सस्ता हो गया है। कैंसर के इलाज से जुड़ी जो दवाइयाँ होती हैं वो भी सस्ता हो गई हैं। सोलर पैनल और सोलर सेल ये भी सस्ता हो गया है। पच्चीस आवश्यक जो खनिज होते हैं ये भी क्या कर दिया गया है, वो सस्ता कर दिया गया है। लेकिन जो पीवीसी फ्लैक्स हो गया, बैनर हो गया, ये सब का भी क्या कर दिया गया है, महंगा कर दिया गया है। कुछ दूरसंचार के उपकरण भी महंगे कर दिए गए हैं। अगला देखेंगे, बजट 2024 के अनुसार कितने लाख रुपए की आमदनी तक कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा? तो कितने लाख आमदनी तक कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा? तो जीरो से तीन लाख, ठीक है, जीरो रुपए से तीन लाख तक की आदि आपकी इनकम है तो आपको कोई भी टैक्स नहीं देना होगा। देखेंगे दोस्तों कुछ अगला क्वेश्चन है, तीन से सात लाख रुपए तक की आय पर कितने प्रतिशत का टैक्स लगेगा? तो यदि आपकी आय तीन से सात लाख रुपए है तो आपको देने होंगे पाँच परसेंट का टैक्स। कितना? पाँच परसेंट का, ठीक है। देखते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट। देखिए जो पुराना आपका टैक्स स्लैब था, ठीक है, जिसमें तीन जीरो से तीन लाख था, इसमें जीरो टैक्स लगता था और इसमें भी प्रावधान किया गया है 2024-25 का जो बजट है इसमें भी वही है कि जीरो से तीन लाख पर क्या है, जीरो टैक्स है। लेकिन तीन से छः लाख पर क्या था, पाँच परसेंट था, जिसे बढ़ाकर क्या कर दिया गया है, तीन से सात लाख कर दिया गया है, एक लाख रुपए बढ़ा दिया गया है, ठीक है। और छः से सात लाख पर कितना था, तो दस प्रतिशत का टैक्स लगता था, जिसे बढ़ाकर कितना कर दिया गया है, सात लाख से दस लाख पर दस परसेंट का टैक्स कर दिया गया है। और ओल्ड ओल्ड जो टैक्स स्लैब था उसमें यदि बारह लाख से पंद्रह लाख पर कितना टैक्स था, तो बीस, बीस परसेंट था। और नए में क्या हो गया है कि बारह लाख से पंद्रह लाख पर सेम है, कुछ बदलाव नहीं किया गया है, बीस परसेंट ही लगेगा, ठीक है। इसके बाद है पंद्रह लाख, तो पंद्रह लाख से ऊपर के जितने भी हैं उसमें तीस परसेंट का टैक्स लगेगा, यानी कि बारह से पंद्रह लाख में बदलाव नहीं किया गया है, जीरो से तीन में नहीं किया गया है और पंद्रह लाख से ऊपर में बदलाव नहीं किया गया है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, पंद्रह लाख रुपए से ऊपर की आय पर कितने प्रतिशत का टैक्स लगेगा? तो देखिए पंद्रह लाख, पंद्रह परसेंट से एबोव इस पर कितना का टैक्स लगेगा? तो तीस परसेंट का टैक्स लगेगा, तीस परसेंट का टैक्स लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजट 2024 के अनुसार पूर्वोत्तर राज्यों के लिए कौन सी योजना बनाई जाएगी? तो देखिए बजट 2024 के अनुसार जो पूर्वोत्तर राज्य हैं इनके लिए कौन सी योजना बनाई जाएगी? तो पूर्वोदय योजना। कौन सी योजना? पूर्वोदय योजना, ठीक है। और याद रखिएगा दोस्तों कि इस योजना में कौन-कौन से राज्य शामिल हैं, तो एक तो हो गया बिहार राज्य हो गया, ठीक है, बिहार के अलावा कौन सा, तो झारखंड हो गया, बिहार के अलावा झारखंड और झारखंड के अलावा ओडिशा, ओडिशा के अलावा आपका आंध्र प्रदेश, ये सभी राज्य इसमें क्या होंगे, शामिल होंगे। बजट 2024 के अनुसार किस राज्य में महाबोधि और विष्णुपद कॉरिडोर का विकास होगा? तो राइट आंसर हो जाएगा बिहार। बिहार में दोस्तों महाबोधि और विष्णुपद कॉरिडोर का विकास किया जाएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं, गया में विष्णुपद मंदिर और बोध गया में महाबोधि मंदिर का आध्यात्मिक महत्व बहुत ही अधिक है। हम उन्हें विश्व स्तरीय पर्यटन स्थल बनाने के लिए सफल काशी विश्वनाथ कॉरिडोर की तर्ज पर वहां पर क्या होगा, कॉरिडोर का विकसित करेंगे। उन्होंने आगे कहा कि बिहार में राजगीर और नालंदा के लिए एक व्यापक विकास पहल की भी की जा जाएगा और ओडिशा में पर्यटन को बढ़ावा देंगे, जिसमें प्राकृतिक सुंदरता, मंदिर, शिल्पकला, प्राकृतिक परिदृश्य, वन्यजीव अभयारण्य और प्राचीन समुद्र तट भी शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजट 2024 में पीएम अर्बन हाउसिंग प्लान के लिए कितने लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा 10 लाख करोड़, ठीक है। कितना किया गया है पीएम अर्बन हाउसिंग प्लान के लिए? तो 10 लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। बजट 2024 के अनुसार सिडनी की कितनी नई शाखाएं 2024 में खोली जाएंगी? तो राइट आंसर हो जाएगा 24, ठीक है। बजट 2024-25 में सिडनी के लिए 24 नई शाखाओं का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखेंगे दोस्तों इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जैसे कि सिडनी, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो small industries development bank of India, और इसका स्थापना हुआ था 2 अप्रैल 1990 को, और इसका मुख्यालय है दोस्तों लखनऊ, जो कि उत्तर प्रदेश राज्य में है। अध्यक्ष कौन है? तो अध्यक्ष एवं एमडी हैं इसके मनोज मित्तल। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बजट 2024 में सरकार ने विकसित भारत के लिए कितनी नई प्राथमिकताएं बताई है? तो देखिए बजट 2024 में सरकार के द्वारा विकसित भारत के लिए, ठीक है, कितनी नौ प्राथमिकताएं बताई गई हैं? तो नौ प्राथमिकताएं बताई गई हैं। कौन-कौन से हैं तो देखेंगे। देखिएगा दोस्तों, एक तो कृषि, दूसरा रोजगार, तीसरा सोशल जस्टिस, चौथा मैन्युफैक्चरिंग एंड सर्विसेज, पांचवा एनर्जी, और छठवां है अब अर्बन डेवलपमेंट, सातवां इंफ्रास्ट्रक्चर, आठवां इनोवेशन रिसर्च एंड डेवलपमेंट, और नौवां है दोस्तों नेक्स्ट जनरेशन रिफॉर्म, ठीक है, यानी कि सरकार ने कितनी विकसित भारत के लिए कितनी नई प्राथमिकताएं बताई हैं? तो नौ प्राथमिकताएं बताई हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बजट 2024 के प्रधानमंत्री जनजाति उन्नत ग्राम अभियान के तहत कितने हजार गांवों को लाभान्वित किया जाएगा? तो देखिए बजट 2024 के अनुसार प्रधानमंत्री जनजाति उन्नत ग्राम अभियान के तहत कुल तिरसठ हजार तिरसठ हजार गांवों को लाभान्वित किया जाएगा। ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं। जनजातीय समुदाय की सामाजिक आर्थिक स्थिति में सुधार किया जाता है। इसके अंतर्गत जनजातीय उन्नत ग्राम के तहत जनजातीय परिवारों के पूर्ण कवरेज के लिए उठाए जाएंगे महत्वपूर्ण कदम। तिरसठ हजार गांवों को पाँच करोड़ जनजातीय लोग होंगे इसमें लाभान्वित। ठीक है, कितने? तिरसठ हजार गांव के पाँच करोड़, पाँच करोड़ जो जनजाति हैं वो इसके तहत लाभान्वित होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजट 2024 के अनुसार खरीफ फसलों के लिए डिजिटल सर्वेक्षण कितने जिलों का किया जाएगा? तो राइट आंसर है 400, 400 जिलों का डिजिटल सर्वेक्षण किया जाएगा। ठीक है, क्यों? तो खरीफ फसलों के लिए। बजट 2024 में बच्चों के लिए कौन सी योजना शुरू की जाएगी की जाएगी? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों एनपीएस वात्सल्य योजना। कौन सी योजना? तो एनपीएस वात्सल्य योजना बच्चों के लिए शुरू किया जाएगा। बजट शब्द का अर्थ क्या होता है? देखिए स्टैटिक जीके का क्वेश्चन है। ठीक है, तो देखिए बजट जो शब्द होता है इसका अर्थ हमने देखा था, इसका अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है चमड़े का थैला। ठीक है, क्या होता है दोस्तों? चमड़े का थैला इसका अर्थ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पहला बजट 7 अप्रैल 1860 को किसने पेश किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा जेम्स विल्सन ने। जेम्स विल्सन वो बंदा था जिसने 7 अप्रैल 1860 को बजट पेश किया था भारत में। भारत में पहला बजट कब पेश किया गया था? तो देखिए भारत में जो पहला बजट पेश हुआ था वो हुआ था आपका 18 फरवरी 1860 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान में बजट शब्द की जगह क्या प्रयोग हुआ है? ऑप्शन है दोस्तों एनुअल मेन्यू फाइनेंशियल स्टेटमेंट और वार्षिक वित्तीय विवरण। यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त तो दोनों। अगला है, भारत में कौन सा मंत्रालय जो है वो बजट तैयार करता है? तो कौन सा मंत्रालय बजट तैयार करता है? वित्त मंत्रालय बजट तैयार करता है। ठीक है, और फाइनेंस मिनिस्टर कौन है वर्तमान में? तो निर्मला सीतारमण, उन्हीं के द्वारा बजट 2024-25 पेश किया गया है। अगला है, स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया था? तो देखिए जो स्वतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया गया था, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, किसने पेश किया था? तो आर के शनमुखम चेट्टी ने, इनके द्वारा पेश किया गया था। ठीक है, कब पेश किया गया था? तो 26 नवंबर को, 26 नवंबर 1947 को आर के शनमुखम चेट्टी के द्वारा स्वतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया गया था। भारत की पहली महिला वित्त मंत्री कौन थी? तो देखिए भारत की जो पहली महिला वित्त मंत्री थी वो थी इंदिरा गांधी। अगला क्वेश्चन है, लगातार सातवीं बार बजट पेश करने वाली पहली महिला वित्त मंत्री कौन बनी है? तो देखिए लगातार सातवीं बार बजट पेश करने वाली जो पहली महिला वित्त मंत्री बनी है वो है निर्मला सीतारमण। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के कितने प्रधानमंत्री ने प्रधानमंत्री रहते हुए बजट पेश किया? तो राइट आंसर हो जाएगा तीन प्रधानमंत्री ने प्रधानमंत्री रहते हुए बजट पेश किया, ठीक है। देखेंगे दोस्तों, एक तो जवाहरलाल नेहरू जी, दूसरे इंदिरा गांधी और तीसरे आपका राजीव गांधी, ठीक है। सबसे अधिक बार बजट पेश करने का रिकॉर्ड किस नेता के नाम है? तो राइट आंसर हो जाएगा मोरारजी देसाई, ठीक है। इन्होंने कितनी बार बजट पेश किया? तो इन्होंने दोस्तों कुल दस बार बजट पेश किया था। कितनी बार पेश किया? तो दस बार बजट किया, अठारह सौ बासठ से लेकर 69 तक। अगला क्वेश्चन है, अंतरिम बजट को क्या कहा जाता है? तो देखिए ऑप्शन है दोस्तों mini budget, vote and account, उपयुक्त दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका उपरोक्त दोनों कहा जाता है, ठीक है। मिनी बजट भी कहा जाता है, वोट ऑन अकाउंट भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस साल में बजट दो बार प्रस्तुत किया जाता है? तो देखिए ऑप्शन है आपका leap year, election year, century year या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इलेक्शन ईयर। इस बार 2024 में क्या था? लोकसभा इलेक्शन था, इसलिए दो बार दो बार बजट जो है वो पेश किया गया था, ठीक है।
I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और यदि आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो स्क्रीन पर जो बारकोड दिख रहा है उसे स्कैन करके पाँच रुपये पेमेंट करें और मुझे स्क्रीनशॉट इस नंबर पर भेज दें, आपको पीडीएफ मिल जाएगा। Thank you.